हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल जिसका नाम है JK Study Online पे। तो दोस्तों, अभी जो वीडियो मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ, इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं जम्मू एंड कश्मीर की जो हिस्ट्री है उससे जुड़े हुए कई सारे MCQs। तो ये MCQs जो है वो डेफिनेटली आपके आने वाले कई सारे एग्जाम्स में जो है हेल्पफुल रहने वाले हैं और फ्रीक्वेंटली जो है इस तरह के जो है क्वेश्चंस हैं वो एग्जाम्स में पूछे भी जाते हैं, jkssb हो चाहे jkpsc हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ पे नए हैं या आपने पहली बार चैनल को विजिट करा हुआ है तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ जो है बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, तो अब बिना किसी देरी के हम आज का वीडियो जो है शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला जो क्वेश्चन नंबर वन है ये आपकी स्क्रीन पे सामने रहा, जिसमें लिखा हुआ है कि which city is called the winter capital of Jammu and Kashmir. ये बहुत ही आसान सा सवाल है और बहुत सारे एग्जाम्स में आज तक पूछा गया है। तो which is called the winter capital of Jammu and Kashmir, ये आप सबको पता है। जम्मू देखिए आपका पहला ऑप्शन है, श्रीनगर आपका दूसरा ऑप्शन है और उधमपुर आपका तीसरा ऑप्शन है, जबकि चौथा ऑप्शन जो है वो है आपका कठुआ। तो दोस्तों इसका जवाब ना बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा। तो आइए देखते हैं अगर आपके इसमें कितने सही बनते हैं और कितने गलत बनते हैं, आप जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इसका जो सही जवाब है वो है जम्मू, क्योंकि जो विंटर का सीज़न होता है तो तब इसे माना जाता है हमारी कैपिटल जो अपना जम्मू है, ठीक है। Then दूसरा जो हमारा सवाल है वो ये रहा आपकी स्क्रीन पर, और इस सवाल में क्या पूछा गया है कि where is Martand sun temple situated. तो ये जो मरतंड सन टेम्पल है तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है, तो कौन सी जगह जो है हमारे जम्मू कश्मीर की जहाँ पे हमें ये मरतंड सन टेम्पल जो है ये देखने को मिलता है। तो हमारे पास कुछ ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। पहला जो ऑप्शन हमारा है वो है क्या ये मरतंड टेम्पल अनंतनाग में है, या फिर बी जो है हमारा ऑप्शन कहता है कि ये किश्तवाड़ में है, सी ऑप्शन is saying कि ये कठुआ में है, and fourth option is Samba. तो आपको जल्दी से गेस करके बताना है कि कहाँ पे जो है हमारा जो मरतंड सन टेम्पल है वो देखने को मिलता है हमें जम्मू एंड कश्मीर में। जी हाँ दोस्तों, तो बिल्कुल इजी सा है ये, और इसका जो सही जवाब है वो हम आपको बता देते हैं, वो है अपनी अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, सॉरी जी हाँ, तो ये आप सबको पता चल गया होगा। Then चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर तीन की तरफ। तो सवाल नंबर तीन जो है वो क्या कहता है हमसे, वो कहता है कि which among the following books mentions about Jammu and Kashmir. तो ये कुछ किताबों के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सी सी किताब है जो जम्मू कश्मीर के बारे में बात करती है।
अष्टाध्यायी में जम्मू कश्मीर का मेंशन मिला है या नहीं मिला है, ठीक है। ऑप्शन ए हमारा ये कहता है। बी कहता है कि राजतरंगिणी जो है क्या ये जो है जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है या नहीं है। सी ऑप्शन कहता है कि तहकीक हिंद जो है क्या ये जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है या नहीं है। देन हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है that is saying all of the above. तो इसमें से जो है सही जवाब आपका क्या होने होने वाला है ये हम सबको पता होना चाहिए। तो देखिए इसका जो सही जवाब है वो है ये कि ऑल ऑफ द अबव, है ना। तो ये अष्टाध्यायी भी जो है इसमें भी हमें ये जिक्र मिलता है जम्मू कश्मीर का। देन राजतरंगिणी जो कल्हना का है उसमें भी मिलता है। तहकीक हिंद जो अल्बरूनी का है उसमें भी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये अष्टाध्यायी जो कि पैनिनी का है इसमें भी जो है हमें ये देखने को मिलता है। देखिए आप ये चीज़ याद रख सकते हैं कि ये जो अष्टाध्यायी है this was written by Panini. Then second हमारा जो राजतरंगिणी है ये था कल्हन का, ठीक है। कल्हना ये बहुत आसान सी चीज़ है, बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा। Then the third is Tahqiq Hind जो कि है अलबरूनी का, ठीक है। तो आप ये ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब जो है वो कहता है ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि इन सभी में जो है हमें जम्मू कश्मीर के बारे में देखने को चीज़ें मिलती हैं। Then our fourth question is saying के which place has lot of importance from archaeological point of view. तो पुरातात्विक महत्व जो है उसके दृष्टि से अगर देखा जाए तो हमारी कौन सी ये जगह जो है, जो नीचे हमने कुछ जगहों के नाम बताए हैं, किसकी जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आर्कियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ये कौन सी जगह की ज़्यादा इंपॉर्टेंस मानी जाती है। तो ये हमारे पास कुछ नाम दिए गए हैं। पहला है हरी पर्वत, दूसरा है बैरीनाग, तीसरा है अखनूर और चौथा है सोनामर्ग। जी हाँ दोस्तों, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो ये जो है इसमें देखिए हमारे पास ना ये अखनूर का जो है ये सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है, क्योंकि अखनूर में आ, हमने देखा है कि वहाँ पे कुषान्स के टाइम की आ, कुछ ऐसे कुछ अवशेष जो हैं वो मिले हुए हैं। तो कुषान्स के टाइम के जो अवशेष हमें वहाँ पर मिले हुए तो उसके आधार पे हम इसको मानते हैं कि ये आर्कियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है अपना अखनूर। चलिए देन बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर पाँच की तरफ। और सवाल नंबर पाँच जो है वो हमसे क्या कहता है, सवाल नंबर फाइव जो है वो हमसे कहता है the city of Jammu got its name from which king. Jammu की जो सिटी है भैया उसका जो नाम है वो कौन से राजा के नाम पे पड़ा, ये हमें बताना है। ये कई बार एग्जाम में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं और ये भी पूछा गया है। तो बहुत ही आसान सा सवाल है और मुझे लगता है कि 99% लोगों को इसका जवाब पहले से ही पता होगा। ऑप्शन पहला हमारा है ये अग्निगिर है, दूसरा ऑप्शन जो है उसको वो कहते हैं जम्बूलोचन के बारे में, तीसरा जो ऑप्शन है वो है जोगराय के बारे में, and fourth option is about Babruvahan. तो हमें बताना है कि इनमें से सही जवाब कौन सा है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही सरल सा क्वेश्चन था ये और मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों ने इसका सही जवाब दे भी दिया होगा। तो चलिए बिना किसी देरी का हम इसका आंसर बता देते हैं। इसका जो सही जवाब है वो होने वाला है अपना जाम्बूलोचन, ठीक है। तो जाम्बूलोचन एक ऐसे राजा थे जिनके नाम पे जम्मू सिटी का जो नाम है वो जम्मू पड़ा। चलिए then our six question is what, ये है हमारा छठा सवाल और ये कहता है कि in ancient times Pir Panjal was better known as, ठीक है। प्राचीन समय में ये जो पीर पंजाल था इसको किस नाम से जाना जाता था, है ना। तो इसको किस किस नाम से जाना जाता था वो हम जानने वाले हैं। हमारे जो ऑप्शंस हैं वो यहाँ पे हमारे पास दिए हुए हैं। ए ऑप्शन कहता है बनिहाल, दूसरा जो ऑप्शन बी है वो कहता है ये क्या है धरनागिरी, धारा धारा नगरी, देन सी ऑप्शन हमारा कहता है पंचाल देवा, और जो फोर ऑप्शन है डी ऑप्शन जो है वो कहता है कि ये है भैया जाम्बूपुरा। तो इसमें से जो सही जवाब है वो अपना क्या होने वाला है वो अभी हम देखकर आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों जल्दी से गेस कीजिए कि पीर पंजाल को क्या कहते थे हम लोग एंशिएंट टाइम में, यानी कि प्राचीन समय में इसको क्या बोला जाता था। जी हाँ, तो उम्मीद है आपने गेस कर भी लिया होगा कई सारे लोगों ने इसको। तो देखिए इसका जो सही जवाब है वो है अपना बनिहाल। हाँ जी, तो बनिहाल जो है ये इसको कहा जाता था, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। देन बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर सात की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो हमें क्या कहता है, देखिए ये भी कई सारे एग्जाम में पूछा गया सवाल है और अभी भी जो है इसको इसकी पूछे जाने की संभावना जो है आपके आने वाले कई सारे एग्जाम में ज़रूर रहेगी। तो ये देखिए ये क्या कहता है, ये कहता है कि who probably invented Dogri script, है ना। तो किसने जो है ये डोगरी स्क्रिप्ट को बनाया होगा, इन्वेंट करा होगा। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। ऑप्शंस किन किन लोगों के नाम है ऑप्शंस में। ए ऑप्शन कहता है क्या ये शिव प्रकाश थे जिन्होंने इन्वेंट करा हुआ था डोगरी स्क्रिप्ट को, क्या ये हमारे शक्तिकरण थे जिन्होंने डोगरी स्क्रिप्ट को इन्वेंट करा, क्या ये अपने अग्निगर्भ थे जिन्होंने डोगरी स्क्रिप्ट को इन्वेंट करा, या फिर क्या ये पूरनकरण थे। तो इनमें से सही जवाब क्या होने वाला है दोस्तों, आप जल्दी से गेस कर लीजिए कि इसका जो सही जवाब है वो क्या हो सकता है, तो आप बताइए। तो चलिए इसका जो है हम सही जवाब अब आपको बताने वाले हैं। इसका जो सही जवाब है, एक मिनट, हाँ जी, तो इसका जो सही जवाब है वो क्या है? वो है अपना शक्तिकरण। शक्तिकरण जो थे इन्होंने ही डोगरी स्क्रिप्ट को इन्वेंट करा हुआ था, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सवाल नंबर सेवन। और इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। और देखिए ये बहुत ही मज़ेदार, मतलब मुझे तो ना ये सबसे मज़ेदार सवाल लगता है और इसके पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना रही है। तो देखिए सवाल क्या है, सवाल कहता है कि एज़ पर महाभारत, ठीक है, Mahabharata after death of king Shal who ruled Jammu. जब राजा, जब राजा शल की मौत हो जाती है उसके बाद महाभारत के अनुसार जब राजा शल की मौत हो जाती है तो कौन जो है जम्मू कश्मीर पे राज करता है, है ना, तो वो हमें बताना है। तो देखिए हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं और ये हैं हमारे ऑप्शंस। पहला कहता है राजा बोध, दूसरा कहता है बब्रुवाहन, तीसरा कहता है अर्जुना या फिर परीक्षित। तो इनमें से कौन जो है महाभारत के अनुसार जम्मू के राजा बनते हैं ये हमें बताना है। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। तो आप लोग गेस कर लीजिए, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो सही जवाब है वो है अपना बब्रुवाहन। तो बब्रुवाहन जो थे अकॉर्डिंग टू महाभारता, ये जो शल राजा थे इनकी डेथ के बाद जो है ये यहाँ के राजा बनते हैं जम्मू के, ठीक है। Then our question number nine is के who was the first ruler to start a strong dynasty in Jammu, ठीक है। तो देखिए कौन सा ऐसा पहला राजा था जम्मू में कि जिसने सबसे एकदम से बढ़िया स्ट्रॉन्ग वाली डायनेस्टी जो है उसको स्थापित करा था, उस वो रूल शुरू करा हुआ था। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ नाम यहाँ पे दिए हुए इनके, आपको गेस करके बताना है। पहला नाम जो है वो है हमारे पास राजा मंगल चंद का। दूसरा जो नाम है ऑप्शन बी हमारा कहता है दामोदर दत्त, या और फिर तीसरा जो ऑप्शन है वो हमारा कहता है Raja Ramgupta, and four option is what, D option is Puran Karan. तो इनमें से कौन सा जो है वो हमारा सही जवाब होने वाला है? तो सही जवाब जो है वो हमारा कौन सा होगा? वो हमारा होने वाला है ये, वो हमारा होने वाला है, सॉरी इसके लिए आ, मैं माफ़ी चाहूँगा। इसका जो सही जवाब है वो है आ, राजा बोध अर्जुन, जो कि इसमें ऑप्शन में हमने नहीं लिखा है, ये थोड़ी सी मिस्टेक के लिए माफ़ी चाहूँगा। वो था राजा बोध अर्जुन। हाँ जी, तो ये नाम आप याद रख सकते हैं, राजा बोध अर्जुन जो है ये आ, उनका जो नाम था, जो कि ऑप्शंस में नहीं है। तो इसके अलावा अब हम बढ़ते हैं अपने सवाल नंबर टेन की तरफ। तो सवाल number ten is saying what, ये कहते हैं कि who established Rai dynasty in Jammu in fifty B C. Rai dynasty जो है उसको किसने स्टैब्लिश करा हुआ था पचास बीसी में, ठीक है। तो आपको इसका जवाब देना है हमें। देखिए हमारे ऑप्शंस जो हैं वो यहाँ पे दिए हुए हैं। तो एक का नाम है आदि राय, ठीक है, ऑप्शन बी कहता है आदि राय, ऑप्शन बी कहता है जोग राय, ऑप्शन सी कहता है दूध राय और ऑप्शन डी जो कहता है वो कहता है मल्हन हंस, ठीक है। तो इनमें से जो है सही जवाब हमारा क्या होने वाला है, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। तो अब आपको बताना है इसका सही जवाब क्या है। तो दोस्तों इसका सही जवाब अगर आपने गेस कर लिया है तो चलो हम भी बता देते हैं। इसका जो सही जवाब है वो है आदि राय जो है वही जो थे उन्होंने राय डायनेस्टी का को स्टैब्लिश करा हुआ था इन फिफ्टी बीसी, कहाँ पे, जम्मू में, ठीक है। Then ये हमारा है सवाल नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आने वाले आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ये क्या कह रहा है गाइज, ये कहता है कि name of name the founder of Dhar dynasty in Jammu. चलिए, तो जो धार डायनेस्टी के फाउंडर थे जम्मू में उनका नाम क्या है, ये आपको जल्दी से गेस करना है। बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा और आपने पढ़ा भी होगा, तो जल्दी से बता दीजिए कि उनका नाम क्या था जिन्होंने ये धार डायनेस्टी जो के जो फाउंडर थे हमारे जम्मू में, तो क्या नाम था उनका? उनका नाम था दोस्तों, पहले आप ऑप्शंस देख लीजिए। ए है अजयधर, बी ऑप्शन कहता है कीरतधर, सी ऑप्शन कहता है वज्रधर, डी ऑप्शन कहता है सूरजधर। तो इनमें से सही जवाब कौन सा है वो आपको गेस करना है। तो चलिए बता देते हैं, ये जो इसका सही जवाब है वो होने वाला है अपना सूरजधर। ये जो है इन्होंने ये फाउंड करी हुई थी अपनी धार डायनेस्टी जम्मू में। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर इलेवन। Then है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है और पूरी पूरी जो संभावना है इसके आपके एग्जाम में आने की बनी हुई है। ये है मुस्लिम सेंट रोशन शाह वाली। देखिए ये एक मुस्लिम साधु थे जिनका नाम था Roshan Shah Wali. Came to Jammu from where, ये जम्मू में कहाँ से आए हुए थे, है ना, कौन सी जगह से रोशन शाह वाली जो है वो आए हुए थे जम्मू में। तो कौन सी जगह से आए थे? ऑप्शंस हमारे पास चार हैं। पहला ऑप्शन जो ऑप्शन ए है वो कहता है अरब से आए थे, B option is saying Turkey, C option is saying Morocco and D option is what, Iran. तो चलिए अब आपको गेस करना है कि ये कहाँ से आए थे। तो दोस्तों अगर आप इसका आपने गेस कर लिया है तो ठीक है, अगर नहीं किया है तो मैं आपको बता देता हूँ इसका जो सही जवाब है वो होने वाला है आपका अरब। तो ये अरब से आए हुए थे, ठीक है। देन बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर थर्टीन की तरफ। सवाल नंबर थर्टीन जो है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें ये कहते हैं क्या कि विच, ये कहते हैं which among the following is not an ancient capital around Jammu region, ठीक है। आपको बताना है कि ये कौन, इनमें से कौन सी जो है वो जम्मू की कैपिटल नहीं थी एंशिएंट टाइम में। तो आप देखिए ये हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं। एक तो है हमारे पास बाहू, ये तो भैया था ही था। दूसरा धारा नगरी है, ये आयरवा है और मादर देश है। तो इनमें से कौन सा जो है हम देखते हैं कि जम्मू वाले एरिया में नहीं था उस टाइम पे। तो अब आपको बताना है कि कौन सा इनमें से नहीं था, ठीक है। कई सारे लोगों ने इसका सही गेस कर लिया होगा, अगर आपने नहीं किया है तो मैं आपको इसका आंसर जल्दी से आ, आपको अभी आपको बता देता हूँ। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है अपना मादर देश। चलिए तो ये भी हो जाए, हो गया। उसके बाद हम, हमारे पास है हमारा क्वेश्चन नंबर क्या है ये, ये है चौदह। चलिए तो question number fourteen is saying के Dhar dynasty in Jammu was taken over by which dynasty in 840 AD। चलिए तो धार डायनेस्टी जो है जम्मू में, इसको कौन सी डायनेस्टी ने टेक ओवर कर लिया था 840 एडी में। चलिए दोस्तों तो ये बहुत ही मज़ेदार सवाल है और इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। तो आपको बताना है कि किसने जो है इसे टेक ओवर करा हुआ था, तो वो कौन सी डायनेस्टी थी ये आपको बताना है। तो वो जो डायनेस्टी थी, ऑप्शन में आप पहले देख लीजिए क्या क्या है। पहला है आपका ऑप्शन ए है Rai dynasty, B option is Dev dynasty, C option is Lohara dynasty and D option is Utpal dynasty. तो इनमें से कौन सी डायनेस्टी है जिसने धार डायनेस्टी को जो है टेक ओवर करा हुआ था 840 में। तो चलिए दोस्तों इसका आंसर आपने गेस कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो सही जवाब है वो है अपना देव डायनेस्टी। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है देव डायनेस्टी, तो याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल नंबर पंद्रह की तरफ। तो सवाल नंबर पंद्रह is word कि which king presented himself to depend his to defend his territories from Alexander in three hundred twenty six BC. देखो अलेक्जेंडर के सामने कौन सा राजा जो है वो अपनी टेरिटरीज को डिफेंड करने के लिए खड़ा हो गया था 326 बीसी में, ठीक है। तो ये सिकंदर के सामने कौन सा राजा जो था वो खड़ा हो गया था मुकाबला करने के लिए उनका अपनी टेरिटरीज को डिफेंड करने के चक्कर में। तो ये हमारे पास कुछ नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, तो इनमें से हमें गेस करके बताना है कि ये कौन सा इसका सही जवाब है। तो इनमें से सबसे पहले ऑप्शन ए कहता है जोगराय, ऑप्शन बी कहता है Damodar Dutt, <clears throat> sorry option C जो है वो कहता है राजा राम गुप्ता और ऑप्शन डी कहता है पूरन करण। तो इनमें से सही जवाब कौन सा होने वाला है मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें से सही जवाब कौन सा है। इसमें से जो सही जवाब है वो है अपना दामोदर दत्त। जी हाँ दोस्तों, तो यही इसका सही आंसर है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना ही आज के लिए। तो अभी आपने देखा कि हमने जो है जल्दी जल्दी से अपने पंद्रह MCQs बढ़िया वाले जम्मू कश्मीर हिस्ट्री के ऊपर डिस्कस करें। तो ये जो है दोस्तों हिस्ट्री आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हमेशा बना रहता है। तो इससे ज़रूर आपके दो तीन क्वेश्चन जो है वो आने वाले हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो के जो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें। अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी आप बिना किसी हिचकिचाहट के दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और बाय बाय।